यहाँ से लीकेज हो रहा है और उस साइड उस साइड उस साइड इस साइड से थोड़ा इसे हम यहाँ से इसको ढीला करेंगे और फिर यहाँ से ढीला करेंगे, तभी ना इसका ये निकालेंगे ब्लॉक।
ये साइड से थोड़ा ज़्यादा।
जैसा कि हमने इस ब्लॉक को इसमें से निकाल लिया है, ये देख सकते हैं आप लोग।
तो जय हिंद दोस्तों, जैसा कि आपने इस वीडियो में देखा कि हमारे कंप्रेसर में लगा जो intensifier है उसमें से लीकेज हो रहा था, तो उस ब्लॉक को हमने खोला और खोल के हमने ये निकाला। इसे कहते हैं NRV, non return valve. और आज की इस वीडियो में हम इसके बारे में पूरी जानकारी देंगे। और अगर ये डैमेज हो गया है, ये ख़राब है, तो इसको हम कैसे पता करेंगे कि ये ख़राब है या ये लीकेज है, इसमें मतलब लीकेज है यानी कि ख़राब है, तो इसको हम कैसे पता करेंगे कि ये लीकेज है। और दूसरी बात कि इसमें या तो ये लीकेज होगा तो ख़राब होगा, नहीं तो इसमें जो ओरिंग लगा है ये वाला, ये रेड कलर का, ये अगर कटा रहेगा तो इसको हम चेंज कर देंगे। तो चूंकि ये कटा नहीं है तो इसे हम चेक करेंगे कि ये लीकेज तो नहीं है। तो सबसे पहले हम इसके बारे में आपको पूरी जानकारी देंगे। तो दोस्तों, CNG compressor में intensifier एक इम्पॉर्टेंट कंपोनेंट होता है जो लो प्रेशर गैस को हाई प्रेशर गैस में कन्वर्ट करता है। पिस्टन के अंदर NonReturnValve का इस्तेमाल इसलिए होता है ताकि जो गैस है हमारा वो एक ही डायरेक्शन में फ्लो करे और कंप्रेशन के दौरान बैक फ्लो ना हो, यानी कि गैस इधर से अगर जा रहा है तो वापस ना आए, बैक फ्लो ना हो। ये वॉल्व जो है स्प्रिंग लोडेड होता है, जो प्रेशर के बढ़ने पर ये वॉल्व खुलता है और जब प्रेशर कम हो जाता है तो ये वॉल्व बंद हो जाता है। इसे बनाने के लिए हाई स्ट्रेंथ मटेरियल का इस्तेमाल होता है जो ये बहुत ही हाई प्रेशर को झेल सके। आप इसे अच्छी तरह से एक बार देख लें दोस्तों, ये इसके अंदर ये स्प्रिंग लगी हुई है और ये ऐसे बंद होता है, देख रहे हैं, ये ऐसे बंद होता है और ये यहाँ से भी ऐसे मतलब खुलता है बंद होता है, दोनों तरफ से ऐसे खुलता है बंद होता है। तो जैसे गैस अगर इसके अंदर गई तो ये ऐसे इसको कंप्रेशन किया और ऐसे अंदर गया, और जैसे गैस जब दूसरा स्टेप लेगा तो ये बंद हो जाएगा और ये यहाँ से भी अंदर ये। अब हम इसे चेक करने की विधि बताएंगे, तरीका बताएंगे कि इसको चेक कैसे करते हैं कि ये लीकेज है कि नहीं है। तो देखिए दोस्तों, लीक टेस्टिंग करने के लिए हमें एक चाहिए सफ़ेद कागज़ और ये ढक्कन में हमने पेट्रोल निकाल के रखा हुआ है, आप देख सकते हैं ये पेट्रोल। अब क्या करेंगे कि हम इस NRV को ऐसे सीधा रखेंगे बढ़िया तरह से, इसको ऐसे रख दिए और उसके बाद इस पेट्रोल को थोड़ा सा हम गिरा देता हूँ, इसको इसके ऊपर डालेंगे, इसको भरेंगे पेट्रोल से।
अब इसको छोड़ देंगे। देखिए इसको हमने छोड़ दिए, नीचे अभी भी पूरा सफ़ेद है, कहीं से कुछ भीगा हुआ नहीं है। देखिए यहाँ से लीकेज होना शुरू हो गया, देखिए यहाँ से लीकेज होना शुरू हो गया। ये पानी लीक नहीं करेगा लेकिन पेट्रोल आपका लीक कर जाएगा। अब इसको हम देखिए ये भी है, इसको हम और साइड में रखते हैं कहीं। देखिए पूरा भीग गया है, ये कुछ ज़्यादा ही लीकेज है। देखिए अब इसको हम यहाँ रखते हैं। चलो दोस्तों, इसका तो लीक टेस्ट हो गया, ये तो पूरा ख़राब है। अब ये हम नया लाए हैं, अब इसको जो है हम इसको टेस्ट करके देखेंगे कि ये कैसा है। इसके लिए सेम कागज़ एक ले लेंगे छोटा सा, यहाँ पे इसको कागज़ ले लिए हैं, इसको हम इसके ऊपर ऐसे रखेंगे, इसको सीधा, और इसके ऊपर हम गिराएंगे पेट्रोल। थोड़ा सा और गिराना पड़ेगा। देखिए अब ये पूरी तरह से भर गया है और आप देख सकते हैं इसके किनारे किनारे भी कहीं से कोई लीकेज नहीं है। देख लिए, ये कहीं से कोई लीकेज नहीं है, ये पूरा भरा हुआ है। देखिए कहीं से कोई लीकेज नहीं है, यानी कि ठीक है। अब चलिए अब इसको हम फिट करके इसको लगाते हैं। तो यही तरीका है दोस्तों लीक टेस्ट करने का। अब ये लीक टेस्ट हो चुका है, ये एकदम ओके है NRV, देख सकते हैं, और ये थोड़ा भी भीगा नहीं है, सही है। अब चलते हैं इसको लगाते हैं।
अब जो है NRV और ओरिंग दोनों चेंज हो गया है। अब इसको हम सिंपली उसी तरह से टाइट कर देंगे, ठीक है। ये लीकेज थोड़ा भी नहीं है, यानी कि लीकेज सही हो गया है। अब देख सकते हैं आप लोग।